दोस्तों, tata steel की बात करें तो बहुत ही पुरानी कंपनी, यानी tata steel की सबसे पुरानी कंपनी जिसकी शुरुआत अंग्रेजों के समय से हुई थी, लेकिन अब tata steel अपने आप को बदल रही है। आने वाले समय में एक नए ज़माने के साथ नए तरीके से कैसे आगे बढ़ना है, इसकी शुरुआत tata steel ने कर ली है और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे बिजनेस एक्वायर भी किए और अब अपनी जो टेक्नोलॉजी है उसमें बदलाव करने जा रही है। यानी कंपनी बहुत जल्द ग्रीन स्टील का निर्माण कार्य शुरू करेगी बहुत तेज़ी से। इसके अलावा जो इनका बिजनेस है, यूके का बिजनेस, उसके लिए भी इन्होंने बहुत सारे प्लान बनाने शुरू कर दिए। कंपनी अपनी जितनी सब्सिडरी कंपनी उन सबका मर्जर करने जा रही है, यानी आने वाले समय बहुत कुछ बड़ा होने वाला है। यहाँ पे tata steel को लेकर मार्केट एक्सपर्ट की क्या राय निकल के रही है उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा tata steel के एक्स डिविडेंड की संभावना भी बन चुकी है और कितना डिविडेंड मिलने वाला है और कब तक मिलेगा, साथ में कंपनी अपनी एजीएम करने जा रही है, एजीएम में क्या अनाउंसमेंट हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत सारी बातें जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। क्या वाकई में tata steel में ये खरीदारी का बिल्कुल सही मौका है, क्योंकि स्टॉक इस समय काफ़ी अच्छा लग रहा है। पिछले एक साल से स्टील सेक्टर में कोई तेज़ी बनी नहीं है और tata steel जो अभी समय दौड़ने को तैयार है, तो क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग तीन बजे के आसपास का टाइम है। बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो इस समय sixty three thousand two hundred twenty three के स्तर पे आपको one hundred sixty one point की गिरावट के साथ में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। पॉइंट टू फाइव परसेंट की गिरावट है। अब इस गिरावट के पीछे वजह है profit booking. All time high बाजार बताने के बाद में आप देखें तो यहाँ पे ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो चुकी है। नतीजा ये कि निफ्टी मेटल में भी गिरावट है। आप देख सकते हो six thousand two hundred four के स्तर पे पॉइंट फोर थ्री परसेंट की गिरावट है, यानी लगभग आधा परसेंट की गिरावट है। और इसी वजह से tata steel में भी हमें दबाव देखने को मिल रहा है। tata steel की बात करें, शुरुआत तो पॉजिटिव हुई वन हंड्रेड फिफ्टीन पर, फ्राइडे के क्लोजिंग वन हंड्रेड फोर्टीन के आसपास की थी और इंट्राडे में वन हंड्रेड फिफ्टीन का इसने हाई भी बनाया, यानी स्टॉक थोड़ा सा ऊपर गया, लेकिन जैसे बाजार में दबाव शुरू हुआ इसने वन हंड्रेड थर्टीन का लो बनाया और फिलहाल स्टॉक one hundred thirteen point eight zero के आसपास ही है, जहाँ पे पॉइंट थ्री नाइन परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो जैसे बाजार में दबाव बढ़ा उसका असर देखने को मिला है, लेकिन पिछले एक साल के हिसाब से जो इसकी गिरावट थी वो सारी थम चुकी है। आप देख सकते हो वन ईयर का जो रिटर्न है उसका वो थर्टी टू परसेंट पॉजिटिव है, यानी स्टॉक एटी थ्री के आसपास था साल भर पहले। तो उस हिसाब से देखें तो इसका रिटर्न जो था वो नेगेटिव वो खत्म हो चुका है। सिर्फ सिक्स मंथ की बात करें तो यहाँ पर भी one point eight three percent का पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला। स्टॉक वन हंड्रेड टू के आसपास था तेईस दिसंबर को। अब उस लेवल से देखें तो काफ़ी अच्छा रिटर्न है, करीब ग्यारह रुपये के आसपास का आपको पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है। सिर्फ वन मंथ की बात करें, स्टॉक ने 8.43% की शानदार तेजी बताई है, यानी निचले लेवल से स्टॉक फिर से दौड़ने को तैयार हो चुका है। 105 के आसपास स्टॉक था महीने भर पहले, यहाँ पे सिर्फ पाँच दिन की भी बात करें तो 3.36% की तेजी देखने को मिली है। यानी पूरे महीने के अंदर, पूरे साल के अंदर कहीं पर भी आपको निगेटिव रिटर्न देखने को नहीं मिल रहा है, यानी स्टॉक इस समय काफ़ी अच्छा है और बुलिश जोन में दिखाई दे रहा है। 82 इसका 52 वीक का लो है, 124 52 वीक का हाई है। अब 113 के आसपास स्टॉक है, यानी ऊपर के लेवल से देखिए तो ग्यारह रुपये नीचे आपको मिल रहा है। वॉल्यूम देख सकते हो लगभग एक जैसा ही है। पिछले एक महीने पहले इसका 4 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डीलें उठाई गई थी। वन वीक पहले भी 4 करोड़ का ही वॉल्यूम हुआ था, 2 करोड़ की डीलें उठाई गई थी। और देख सकते हो कि फ्राइडे को फोर करोड़, थ्री करोड़ का वॉल्यूम होता है, 2 करोड़ की डीलें उठाई गई थी और आज लगभग 2 बजे के पहले ही 3 करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है। अब यहाँ पे जो पॉजिटिव माहौल बना इसके पीछे वजह है कि इस तरह से अब देखें तो बहुत सारे नए रास्ते तलाशे जा रहे हैं। tata steel अपने बिजनेस को पटरी पे लाने की कोशिश कर रहे हैं और जो स्टील सेक्टर में दबाव उसके किस तरह से उसको कम किया जाए। वैसे तो डोमेस्टिक मार्केट में डिमांड निकल चुकी है, उसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो जीएम फाइनेंशियल सर्विस की तरफ से 3 स्टॉक एफ एंड ओ में कॉल्स के लिए उन्होंने सजेस्ट किए, जिसमें tata steel का इनका ऑप्शन दिया है कि जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो रिलायंस फ्यूचर की खरीदारी की सलाह आप देख सकते हो कि 2548 के आसपास आपको खरीदारी की सलाह दी जाएगी। इसके टारगेट 2650 से 2700 के आसपास रह सकते हैं। स्टॉप लॉस 2520 का लगाना है। tata steel फ्यूचर की बात करें तो यहाँ पे 114 के आसपास खरीदारी की सलाह है। टारगेट इसके 120 और फिर सेकंड टारगेट 125 तक देखने को मिल सकता है। स्टॉप लॉस 111 का लगा के आपको खरीदारी करनी है tata steel के फ्यूचर में। और जो तीसरा जो बताया जेएम फाइनेंशियल की तरफ से वो है भारत फोर्ज फ्यूचर। 843 पर इन्होंने खरीदारी की सलाह दी है। 880 का पहला टारगेट है और 920 इसका सेकंड टारगेट है। स्टॉप लॉस 805 का लगाना है। यहाँ पे देखें तो tata steel के लिए जेएम फाइनेंशियल सर्विस ने यहाँ पे दाव लगाने के लिए कहा है। उसमें ऑप्शन में आप देख सकते हो उनका कहना है कि tata steel की जून की एक्सपायरी वाली 115 के स्ट्राइक वाली कॉल खरीदने की उनकी सलाह है। तेजस शाह ने कहा है कि इसमें 1.85 रुपये के स्तर पर खरीदारी करें, इसमें 3.5 और फिर 4 रुपये का टारगेट देखने को मिल सकता है। हालांकि उन्होंने इसमें 1 रुपये के स्तर पर स्टॉप लॉस लगाने की भी सलाह दी है। तो यहाँ पे ऑप्शन में भी खरीदारी के लिए उन्होंने कहा हुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि tata steel के मैनेजमेंट ने कहा है कि वो इस फाइनेंशियल ईयर में करीब 16,000 रुपीज़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं अपने बिजनेस के लिए। tata steel के टॉप मैनेजमेंट ने कहा है कि डोमेस्टिक और ग्लोबल ऑपरेशन के लिए वो करीब 16,000 रुपीज़ का निवेश करेंगे। कंपनी के सीईओ और एमडी टी नरेंद्रन और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सीएफओ कौशिक चटर्जी ने कहा है कि 10,000 रुपीज़ का जो इन्वेस्टमेंट है वो स्टैंड ऑपरेशन के लिए रखा जाएगा। इसके अलावा 2,000 रुपीज़ का जो निवेश है वो भारत में tata steel की जो सब्सिडीज कंपनी है उनके ऊपर खर्च किया जाएगा।
कंपनी जो टेन थाउजेंड रुपीज़ का जो खर्च करेगी अपने बिजनेस के लिए, उसमें से सेवेंटी परसेंट का जो इन्वेस्टमेंट वो अकेला कलिंग नगर प्रोजेक्ट के ऊपर किया जाएगा। कंपनी के उड़ीसा स्थित कलिंग नगर जो प्लांट है उसकी क्षमता थर्टी लाख एम टी है, उसको बढ़ा के एटीन लाख एम टी तक करने की प्रक्रिया चल रही है और इसकी कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए इसमें बड़ा खर्च किया जाएगा। अब यहाँ पे tata steel को लेकर इसका टेक्निकल आउटलुक देखें तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से इस समय इसमें खरीदारी की सलाह, उनके हिसाब से एक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है। बाइंग अपॉर्चुनिटी इसमें तलाश सकते हैं क्योंकि स्टॉक देखें तो इस समय अपने 200 डीएमए को क्रॉस करके ऊपर निकला जो 108 डेज के आसपास है। और आप देखिए सितंबर 2022 से लेकर जनवरी 2023 के बीच में 95 से 124 का इसने अप मूव भी दिखाया है। और जिस तरह से अब स्टील सेक्टर में डिमांड निकलने लगी है, डोमेस्टिक मार्केट में अच्छा कर रही है, तो एक फ्रेश एंट्री का ये मौका बन रहा है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट का मानना है कि स्टॉक 125 तक जा सकता है। तो कुल मिला के यहाँ पे खरीदारी की सलाह निकल के आ रही है। इसके अलावा कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड का ऐलान किया है three point six rupees पर शेयर, जिसकी फेस वैल्यू वन रुपीज़ के आसपास है। ये कंपनी डिविडेंड देगी फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए। और आप ये देख सकते हो कि कंपनी की जो एजीएम होगी, एक सौ सोलहवीं एजीएम है, यह पाँच जुलाई को होगी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, जिसमें इस जो डिविडेंड है इसके लिए अप्रूवल लिया जाएगा शेयर होल्डर के पास से। और अगर शेयर होल्डर के पास से इसका अप्रूवल मिल जाता है तो 10 जुलाई से जो डिविडेंड है वो देना शुरू कर देंगे उनके शेयर धारकों को। तो आपके पास मौका है इस समय अगर खरीदारी करें तो आपको बिल्कुल डिविडेंड मिलेगा। वैसे कंपनी ने एक्स डिविडेंड डेट भी दे दी है बाईस छः दो हज़ार तेईस। उसके पहले अगर आपके demate account में शेयर होंगे तभी आपको इस डिविडेंड का फ़ायदा होगा, ये आपको खास ध्यान रखना है। और वैसे इस एजीएम के दौरान कंपनी मर्जर कर लेकर भी कुछ बड़ा अनाउंसमेंट कर सकती है, क्योंकि अंतिम पड़ाव पे आ चुका है मर्जर भी, तो जल्द ही मर्जर की संभावना भी बन जाएगी। इसके अलावा कंपनी यूके की गवर्नमेंट के साथ में बातचीत कर रही है, जल्द से जल्द वहां पर भी राहत पैकेज का अनाउंसमेंट हो सकता है, जिससे वो ग्रीन स्टील का कारोबार अपना शुरू कर पाए। और इंडिया में ग्रीन स्टील की शुरुआत के लिए ऑलरेडी उन्होंने बातचीत शुरू कर दी है, इसके लिए आगे बढ़ना भी शुरू कर दिया है। इसके लिए जर्मनी की कंपनी एसएमएस के साथ में उन्होंने बिजनेस टाइप किया है, जिससे आने वाले समय जो जो पोल्यूशन होता है, यानी कि जो स्टील के निर्माण है उसको पचास प्रतिशत तक कम किया जा सकता है। तो इसकी कोशिशें शुरू हो चुकी है और ये आने वाले समय tata steel को बहुत तेज़ी से ऊपर लेके जा सकते हैं। इसकी प्राइस बहुत नीचे है, क्योंकि देख सकते हो कि वैसे तो इसकी फेस वैल्यू वन रुपीज़ की गई है, लेकिन इसकी प्राइस इस समय फेयर लग रही है और आने वाले समय ये फिर से उस प्राइस तक जा सकता है जो फेस वैल्यू इसकी टेन रुपीज़ थी उस समय, यानी वन थाउजेंड के आसपास जाने की संभावना बन जाएगी भविष्य में। तो इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए। कम्युनिटी सेंटीमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ देख सकते हो, 95% बाई की कॉल है, 5% सेल की कॉल है, यानी 100 में से 95% लोग इसको लेना पसंद करें। तो लोगों की पहली पसंद बना हुआ वॉल्यूम काफ़ी अच्छा है और सेक्टर काफ़ी मजबूत है, कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और आने वाले समय जिस तरह से डोमेस्टिक डिमांड बढ़ने लगी है तो डेफिनेटली इसका फ़ायदा tata steel को होगा। तो एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर tata steel में आप इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.